Good evening friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों, नवनियुक्त शिक्षकों के वेतन भुगतान के संबंध में ये लेटर जारी किया गया है। दोस्तों, शिक्षा विभाग बिहार पटना की तरफ से माध्यमिक शिक्षा निदेशालय है, प्रेषक है संजय कुमार, निदेशक माध्यमिक शिक्षा सेवा में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी बिहार। दोस्तों, 25 जनवरी 2023 आज ये लेटर जारी किया गया है। विषय है छठे चरण के अंतर्गत नवनियुक्त माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों के वेतन भुगतान के संबंध में। दोस्तों महाशय, आप अवगत हैं कि संगत नियमावली में विहित प्रावधान के तहत संबंधित नवनियुक्त शिक्षकों के शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों का सत्यापन नियोजन इकाई के सदस्य सचिव को करना है, परंतु उपलब्ध सूचना के अनुसार प्रमाण पत्रों के सत्यापन की कार्रवाई नहीं हुई है। फलस्वरूप इनके वेतन आदि के भुगतान में कठिनाई हो रही है। दोस्तों, उक्त पृष्ठभूमि में विभागीय स्तर पर यह निर्णय लिया गया है कि नवनियुक्त प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय शिक्षकों के भांति ही वेब पोर्टल पर नवनियुक्त माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की प्रति अपलोड करा ली जाए और जांच की कार्रवाई शीघ्र पूर्ण कराने की दिशा में आवश्यक पहल की जाए। तदनुरूप निदेशालय स्तर पर आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। साथ ही विभागीय स्तर पर लिए गए निर्णय के आलोक में उक्त प्रक्रिया के शर्त पर संबंधित नवनियुक्त शिक्षकों को योगदान की तिथि से 31 मार्च 2023 तक वेतन भुगतान करने की अनुमति प्रदान की जाती है। दोस्तों, 31 मार्च 2023 तक वेतन दिया जाएगा। इस हेतु वर्तमान वित्तीय वर्ष में उपलब्ध आवंटन से नवनियुक्त शिक्षकों के वेतन भुगतान की कार्रवाई की जा सकती है। विश्वास भाजन संजय कुमार, निदेशक माध्यमिक शिक्षा की तरफ से ये लेटर जारी कर दिया गया है। दोस्तों, छठे चरण में नवनियुक्त माध्यमिक शिक्षकों के वेतन भुगतान को लेकर के, जैसा कि इनका प्रमाण पत्र का सत्यापन नहीं हुआ है, उसमें समय लग रहा है और इसलिए प्रमाण पत्रों को वेब पोर्टल पर अपलोड करवा लिया जाएगा और 31 मार्च 2023 तक वेतन इन्हें दिया दे दिया जाएगा। दोस्तों, अभी तक जो भी पेमेंट है, जो इन लोगों को कई महीने से नहीं मिला है, उससे लेकर के अभी तक पेमेंट दिया जाएगा। 31 मार्च तक मतलब उन्हें पेमेंट दिया जाएगा और उसके बाद फिर से नया सूचना, नया लेटर जारी किया जाएगा कि अब कितने लोगों का प्रमाण पत्र का सत्यापन हुआ, क्या स्थिति है, उसकी समीक्षा की जाएगी और उसके बाद 31 मार्च के बाद फिर पेमेंट देने के लिए नई रणनीति शिक्षा विभाग की तरफ से तैयार की जाएगी।